कैसा है बच्चे लोग? आ, आप लोगों को वो पहले वन टू सेवन जो चैप्टर्स हैं उनकी रिवीजन क्लास आपको वो छोटे छोटे वीडियो में मिल जाएगी। हाफ ईयरली के बाद जो final exam होती है उसमें माइंड मेकअप बच्चा लोग इतना कर लो कि 80 परसेंट क्वेश्चन, मतलब ज़्यादातर क्वेश्चन आपको हाफ ईयरली के बाद के पोर्शन से आएंगे और थोड़े मोड़े जनरल सवाल जो हैं, जनरल जो क्वेश्चंस हैं वो आपको पहले वाले आएंगे, ठीक है। तो हम लोग फटाक से शुरू करते हैं चैप्टर एट से रिवीजन, क्योंकि जितना मुझे याद है सेवन तक मैंने सारे टॉपिक्स आपको पहले रिवीजन में आपको करवा दिए हैं, वो वीडियो में आपको मिल जाएंगे। आई थिंक सिक्स तक मिल जाएंगे। चलो सेवन से शुरू करते हैं, जो भी है आ, मेरे को लगता है सेवन तक। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, शुरू करते हैं सेवन से। कुछ काम की बातें हम लोग देखते हुए आगे बढ़ेंगे जल्दी जल्दी। और जो मोटिव है इस टॉपिक का कि हम लोग जनरल रिवीजन करते हैं, आप मेरी बातों को ध्यान से सुनो, उसको यूटिलाइज करके वहाँ लिखो, ठीक है। बाकी चीज़ें मैंने ही पढ़ाया है तो मुझे उम्मीद है कि तुम लोग तो ऐसे ही फोड़ के आओगे। और थैंक्स टू दित्या, दित्या ने मुझे याद दिलाया, मैं तो भूल ही गया था कि आज एग्ज़ाम है। थोड़ा सा रूटीन मेरा हैरास है, मतलब थोड़ा सा थकावट बढ़ा, इसलिए मुझे याद ही नहीं रहा था वीडियो बनाना। एक ही वीडियो में मैं सारी बातें कर लूँगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं चैप्टर सेवन से। तो पेज पहले लाते हैं चैप्टर सेवन की। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने देख लिया पुराने वीडियो में आपको चैप्टर सेवन तक की चीज़ें दी गई हैं, तो एट से कहानी शुरू करते हैं। तो प्रॉपर्टीज़ ऑफ वाटर की बात करें तो इसमें हम लोग वाटर की जो आप कह सकते हैं बेसिक प्रॉपर्टीज़ हैं, क्या-क्या वो काम करता है उसके बारे में हम लोग देखते हैं। तो पहला एक्सपेरिमेंट है कि बहुत सारे ऐसे सब्सटेंस हैं जो सॉल्यूबल और इनसॉल्यूबल सब्सटेंस हो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, दो तरह। तो आपको यहाँ पे सॉल्यूबल इनसॉल्यूबल सब्सटेंस, ये एक लिस्ट है जिसमें देखो कि किसी ने प्योर वाटर लिया है, उसमें शुगर मिक्स किया है, सॉल्ट मिक्स किया है, लेमन जूस मिक्स किया है, स्टर किया है, तो देखिए व्हाट उसे वो चीज़ें गायब हो गई, मतलब वो दिख नहीं रहा है। लेकिन उनके मॉलिक्यूल के मैंने बताया था कि अगर ये वाटर का मॉलिक्यूल है तो इसी के बीच में कहीं ना कहीं वो छुपा रहता है, वो शुगर का पार्टिकल, सॉल्ट का पार्टिकल उनके ही बीच में छुपा हुआ रहता है। तो ये बातें हम लोग पहले कर चुके थे, इसमें आपको सॉल्युबिलिटी के बारे में बात की गई है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सॉल्युबल सब्सटेंस, ऐसे सब्सटेंस जो पानी में घुल जाए उन्हें सॉल्युबल कहते हैं, ऐसे सब्सटेंस जो पानी में ना घुले उन्हें इनसॉल्युबल सब्सटेंस कहते हैं। इसी में तीन चीज़ें हैं, आपको इसको पिक्चर से भी अपने नोटबुक में देख सकते हो। मैंने एक वाटर लिया था आपको उसी समय, और उस वाटर में मैंने क्या किया था, उस वाटर में मैंने ऐड किया था, मान लो कि मैंने ऐड किया शुगर को, क्या किया, शुगर को ऐड किया, तो एक हमारा शुगर सिरप बना था। क्या बना था, एक शुगर सिरप बना था, ठीक है। तो हम बताए थे कि जो वाटर एक सॉल्वेंट है, क्या है? एक सॉल्वेंट है। शुगर जो है यहाँ पर एक सॉल्यूट है और यह ये जो मिक्सचर है वो सॉल्यूशन कहलाता है। तो आप इसको रिमेंबर कर सकते हो, ठीक है। अब इनसॉल्युबल सब्सटेंस ऐसे सब्सटेंस होंगे जो पानी में नहीं घुलेंगे, तो वो हमारे इनसॉल्युबल सब्सटेंस। इसको जनरली आप इसको रिकॉल कर लो, इसमें तो कुछ नहीं। अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इनसॉल्युबल सब्सटेंस का लिस्ट बनाइए। तो आप देखोगे इंक पानी में घुल जाता है, आपका कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें जैसे आपकी लेमन जूस पानी में घुल जाती है, लेकिन ऑयल जो है वो पानी में नहीं घुलता है। तो इनसॉल्युबल सब्सटेंस में हम लोग इन चीज़ों को ध्यान रखे थे, ठीक है। अब आगे अगर बढ़े हम लोग ऑयल के बारे में, तुम्हें पता है कि ऑयल जो है वो फ्लोट भी करता है वाटर में। क्या करता है? ऑयल जो है वाटर में फ्लोट करता है। अगर मैं गैस की बात करूं, पुराने क्वेश्चन में याद करो कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड पानी में घुल जाते हैं, इसी वजह से ना वो एक्वेटिक लाइफ ब्रीथ कर पाता है। लेकिन हाइड्रोजन जो है वो पानी में नहीं घुलता है, हाइड्रोजन पानी में नहीं घुलता है। अगर गैस में कोई पूछे तो आप हाइड्रोजन बता सकते हो, ठीक है। इसके अलावा कि मैंने एक ऐसा सब्सटेंस बताया था कार्बन टेट्राक्लोराइड जो डूब जाता है, ठीक है। मैंने बताया था जैसे पानी में आप ऑयल को मिक्स करोगे तो ऑयल कहाँ चला जाता है, ऊपर की तरफ रहता है। लेकिन एक ऐसा लिक्विड जो पानी में डूब जाए, सिंकिंग लिक्विड, वो क्या था? कार्बन टेट्राक्लोराइड। ये भी आपको बता चुका हूँ मैं। चलिए फिजिकल स्टेट ऑफ वाटर की बात करें तो कोई भी चीज़, दुनिया की चीज़ें तीन स्टेट में होती है, सॉलिड, लिक्विड और गैस। सॉलिड का स्टेट आप आइस कह सकते हो, लिक्विड का गैस वाटर और गैस का स्टेट वाटर वेपर। चलिए ये भी कहानी हो गई आपकी जल्दी जल्दी में। चेंज ऑफ वाटर वेपर, अब देखो इसमें कुछ मैंने बताया था कि अगर वाटर वेपर हमारा, पहले वाटर से शुरू करते हैं, वाटर हमारा वेपर में बदल जाए तो इस प्रोसेस को हम लोग इवापोरेशन कहते हैं। लेकिन वाटर अगर हमारा आइस में बदल जाए, इस प्रोसेस को फ्रीजिंग कहते हैं। लेकिन अगर ये कंडीशन कुछ इस तरह हो कि वेपर हमारा वाटर में बदल जाए, वेपर जो था वो हमारा क्या हो गया, वाटर, वाटर में चेंज हो गया, और यहाँ पे हमारा आइस जो है वाटर में चेंज हो गया, तो वेपर वाटर में चेंज होता है तो इसको हम लोग कंडेंसेशन कहते हैं। लेकिन अगर आइस जो इसमें चेंज होता है तो इसे मेल्टिंग कहते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको याद होनी। पानी से मैंने बना दिया water vapour, evaporation, water vapour से पानी कंडेंसेशन। फिर से अगर मैं बात करूं तो आपकी यहाँ पे कि सेम चीज़ें, सेम चीज़ें अगर मैं बोलूँ कि वाटर जैसे फ्री फ्रीजिंग, उसी तरह मेल्टिंग, फ्री फ्रीजिंग और मेल्टिंग। चलिए ये कहानी तो यहीं पे ख़त्म हो गई। अब वाटर साइकिल, तुम्हें पता है कि दुनिया में वाटर हमेशा आपके रहते हैं, क्लाउड जो है वो बारिश करती है और वो रिवर के रास्ते चीज़ें हमारी कहाँ चली आती है, रिवर के रास्ते चीज़ें हमारी कहाँ चली।
तो रिवर के रास्ते वही वाटर हमारा कहाँ चला आता है, सी ओशियन में। सी ओशियन में आपकी धूप से, सनलाइट से वाटर इवापोरेट होता है, फिर वाटर क्लाउड बन के फिर से बारिश की तरह गिरता है। तो वाटर एक साइकिल के जैसा, एक आप कहो कि बार बार उसका प्रोसेस रिपीट होता रहता है और इस प्रोसेस को वाटर साइकिल कहते हैं। तो यही चीज़ें आपको यहाँ फिगर में भी है, बाकी इसमें कुछ नहीं है। आप इसका सारा क्वेश्चन आंसर पहले से कर चुके हो, इतनी बार प्रैक्टिस किए हैं कि इसको एक बार भी दोबारा देखने की ज़रूरत नहीं है। चलिए तो चलिए आप शुरू करते हैं फ्यूल्स। अब फ्यूल्स की कहानी अगर बात करें तो फ्यूल्स एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो आप कहो कि बर्न होके हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है। तो दुनिया में बहुत सारी चीज़ें जलती हैं, लकड़ी है, वुड है, आपका पेपर है, other things like petrol, diesel, CNG, LPG, सारा ही कुछ जलते हैं। तो फ्यूल्स हमारे लिए वो चीज़ है जो खुद जलकर एनर्जी दे, और इसी हिसाब से अगर फ्यूल को मान करें तो एक हमारे एनर्जी के दो सोर्स होते हैं। एक रीन्यूएबल, नाम ही है रीन्यू, रीन्यू मतलब वापस वो आ जाए, और एक नॉन रिन्यूएबल वो नहीं आ सकता है। तो ऐसा एनर्जी का सोर्स जो बार बार रिपीट हो उसे रीन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी कहते हैं। और ऐसा एनर्जी का सोर्स की एक बार यूज किए उसके बाद खत्म हो जाए तो ऐसा हमारा नॉन रिन्यूएबल हो जाएगा ना। चलिए तो कहानी शुरू करते हैं इसकी। तो तुम्हें सोलर, कोई भी सन से, वाटर से हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी और विंड से विंड एनर्जी, ये सारे रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी के एग्जाम्पल हैं। जबकि नॉन रिन्यूएबल का सारा फॉसिल फ्यूल जो है, जिसमें कोल हो गया, पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, एलपीजी हो गया, सीएनजी हो गया, पीएनजी हो गया, ये सारे आज ना कल खत्म हो जाएंगे, इसलिए नॉन रिन्यूएबल है। चलिए कहानी इसी पे है। Types of fuel, full form आप देख लेना, पाइप नेचुरल गैस, एलपीजी, ये सब तो सब बच्चों को याद होगा। अब हम कौन सा फ्यूल कहाँ यूज करते हैं? अब जैसे ट्रांसपोर्ट के लिए तुम पेट्रोल, डीजल, सीएनजी, घर में हाउस होल्ड डोमेस्टिक फ्यूल में आप एलपीजी ले लो, नहीं तो बहुत लोग आ, आ, वो यूज कर लेते हैं, वुड वगैरह भी यूज कर लेते हैं, और नहीं तो बायोगैस भी यूज करते हैं, ठीक है। तो ये सारा फ्यूल हम लोग कहाँ कहाँ यूज करते हैं इस पर। अब क्लीनर फ्यूल क्या है, तुम्हें पता है कि ऐसा फ्यूल जो कम स्मोक करे और ज़्यादा हीट दे, जैसे कि एलपीजी, वो धुआं कम करेगा लेकिन एनर्जी ज़्यादा देगा, तो वो हमारा क्लीनर फ्यूल हो गया। फ्यूल फॉर ट्रांसपोर्टेशन में अभी जस्ट बात हम लोग कर चुके थे, ये हमारा है, ये डीजल वाला, ये सीएनजी वाला, ये हमारा एटीएफ, जानते हो ना, ये तो सबको एटीएफ का हम फुल फॉर्म याद करवाए थे, ये बस सीएनजी वाला। ग्रीन फ्यूल भी सेम आपका कम, कम धुआं करे, ज़्यादा हीट करे, तो ये सारी चीज़ें फ्यूल्स और मशीन में यही हैं। फोसिल फ्यूल से याद रखना, ऐसे फ्यूल जो किसी भी प्लांट या एनिमल जो लाखों सालों पहले, मिलियंस ऑफ ईयर पहले ज़मीन के नीचे दफन हो गए थे, तो वो टाइम टू टाइम कोल और पेट्रोलियम में चेंज हो गए, और यही हमारे कहलाते हैं फोसिल फ्यूल, यानी ये किसी ना किसी एनिमल या प्लांट का हिस्सा है।
लेकिन इसका अमाउंट लिमिटेड है, इसलिए इसको ध्यान से जुडिशियल यूज करने की ज़रूरत है। चलिए, रिन्यूएबल नॉन रिन्यूएबल मैंने बता ही दिया आपको, इसको क्लियर ही है। आप अल्टरनेटिव तरीका भी यूज कर सकते हो, जैसे कि अगर फ्यूल बचाना है तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करो, इलेक्ट्रिक व्हीकल यूज करो, शेयरिंग में ऑटो में चढ़ो, ये सारी चीज़ें हैं। एक पोस्टर है, ये आप देख लो, बाकी यहाँ पे तो कुछ कहानी ही नहीं है, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगले, अगले टॉपिक की तरफ, अगला चैप्टर। हम्म, हम्म, चलिए आगे, आगे क्या है, एयर। चलो एयर में तो तुम जानते हो कि एक इंपॉर्टेंट रिसोर्स है। सबसे पहले एयर में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है कंपोजिशन, कितने एयर कितने हैं, तो सबसे ज़्यादा है नाइट्रोजन, उसके बाद ऑक्सीजन और अदर गैस में आपके ढेर सारे carbon dioxide, water vapour, helium. अब कुछ कुछ मूल बेसिक चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। परसेंटेज, सबका परसेंटेज आप देख लो, परसेंटेज यहाँ दिया है 78, 21, 1% में अदर। नाइट्रोजन को लोग सोचते हैं क्या यूज है, तो नाइट्रोजन फायर बुझाने में फायर एक्सटिंग्विशर गैस है। इसके अलावा प्लांट के लिए भी ये यूजफुल है, ऑक्सीजन ब्रीदिंग के लिए यूजफुल है, बर्निंग के लिए यूजफुल है। कार्बन डाइऑक्साइड का भी बहुत सारा यूज है, जैसे फोटोसिंथेसिस में यूज है। इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड भी फायर एक्सटिंग्विशर गैस है। वाटर वेपर जो है ये ग्रीन हाउस गैस है, ये अर्थ का टेम्परेचर मेंटेन करने में हेल्प करता है। तो हर एक के कुछ ना कुछ यूज है। अब ह्यूमिडिटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार आया भी है। तो what is humidity? Amount of water vapour. हमारे एनवायरनमेंट में, हमारे एटमॉस्फेयर में जितना वाटर वेपर प्रेजेंट है उसे ह्यूमिडिटी कहते हैं। Amount of water vapour is known as humidity. चलिए, अब एयर किस लिए जरूरी है, ये तो कोई बंदर भी जानता होगा कि एयर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ के लिए है लाइफ, जिंदा रहने के लिए। ये ब्रीदिंग के लिए ज़रूरी है, बर्निंग के लिए ज़रूरी है, और भी ढेर सारे काम जो डिफरेंट डिफरेंट गैस के मैंने बताए थे, जैसे फोटोसिंथेसिस के लिए ज़रूरी है, जैसे टेम्परेचर मेंटेन के लिए ज़रूरी है, ये सारी चीज़ें। अब जैसे ये कैंडल को बर्न करने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत थी, इसके बिना ये बुझ गया। चलिए चलिए तो फोटोसिंथेसिस क्या है, तो आप जानते हो कि आसान भाषा में अगर लिखना चाहें, food making process of plant, plant का फूड मेकिंग प्रोसेस। अब इसके लिए CO2 चाहिए तो ये तो चाहिए ही चाहिए। चलिए, अब दुनिया में एयर बैलेंस कैसे रहता है, और ये बंदर है ना, ये सांस लेने के लिए ऑक्सीजन लेता है, और ये ऑक्सीजन के बदले छोड़ता कौन सा है, कार्बन डाइऑक्साइड। ये कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट ले लेता है, प्लांट बदले में ऑक्सीजन देता है, जिससे एक सर्कल बनता है और हमारे एनवायरनमेंट में बैलेंस रहता है। चलिए आगे बा-, बातें करें नाइट्रोजन के भी रोल, तो आसान भाषा में मेरे कॉपी को निकालना तो देख लोगे कि पहला प्लांट के द्वारा यूज होता है, कुछ बैक्टीरिया होते हैं वो यूज करते हैं, और दूसरा ये फायर एक्सटिंग्विशर भी है, ये भी याद रखना, ठीक है। अब एनवा-, एटमॉस्फेयर एज सील, मैंने बताया था कि हमारे बाहरी लेयर में एक ओजोन का लेयर है। किसका लेयर है? ओजोन। फॉर्मूला होता है ओ थ्री, ठीक है।
ये जो सन से जितने भी रेज आते हैं उस रेज में से अल्ट्रावायलेट रेज को एब्जॉर्ब कर लेता है। अल्ट्रावायलेट रेज का मतलब क्या है? इस एक ऐसा रेज जो तुम्हें स्किन कैंसर, स्किन डिजीजेज करवा सकता है, ऐसे रेज को एब्जॉर्ब कर लेता है। इसलिए ओजोन लेयर हमारे लिए शील्ड का काम करता है, प्रोटेक्शन का। चलिए आगे की कहानी अगर करें तो हम अपने एयर को पॉल्यूट कर रहे हैं क्योंकि हम लोग बहुत सारा फोसिल फ्यूल यूज करते हैं और फोसिल फ्यूल से ढेर सारा स्मोक और ढेर सारा स्मोक से ढेर सारा कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड ढेर सारा हुआ तो हमारा एयर पॉल्यूटेड हो रहा है। सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड नहीं, इसके अलावा डस्ट वगैरह से भी हमारे एयर पॉल्यूट होते हैं। चलिए उसके बाद यहाँ पे एक जनरल एक्सपेरिमेंट है जिसमें आपको आ, क्या करना है, देख ये बताया गया कि गर्मी में देखोगे कि अगर कोई कप फैन साफ होगा तो उस पर ना कुछ गंदगी बैठ जाती है। ये ये बताती है कि हमारे एयर में डस्ट भी मिक्स है। चलिए इसके अलावा हम पॉल्यूटेंट्स क्या क्या होते हैं, ऐसी चीज़ें जो हमारे एयर को पॉल्यू पॉल्यूटेड कर दे उसे हमारा पॉल्यूटेंट्स कहते हैं। जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड, याद रखना जब भी कोई इनकम्प्लीट कंबसन हो, जल्दी जल्दी में कोई अधूरा चीज़ जले तो उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड, ये कार्बन डाइऑक्साइड से भी बॉस है, ये ज़्यादा इफेक्टिव है, मतलब डेंजरस है। Ozone, oxides of nitrogen and sulphide, मैंने बताया था एसिड रेन के बारे में, ये दोनों एयर के जो पार्टिकल हैं ये ना वाटर के साथ मिक्स होके एसिड बनकर गिरते हैं, जिससे ना ताजमहल का कलर येलोइश होने लगा है। ये सारी चीज़ें आपको दी हुई हैं। उसके बाद इफेक्ट ऑफ एयर पॉल्यूशन, इससे क्या क्या होता है, तो मैंने बताया था दुनिया में एसिड रेन हो गया, ग्रीन हाउस इफेक्ट हो गया, ग्लोबल वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग नाम ही है ग्लोब का वार्म होना यानी अर्थ का टेम्परेचर बढ़ना। ग्रीन हाउस इफेक्ट, ये ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या है तो आपको पता ही है ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या है कि अर्थ का जो टेम्परेचर बढ़ रहा है वो कुछ खास गैसों के बढ़ने से बढ़ रहा है, उसी, उसे कहते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट। और एसिड रेन अभी जस्ट मैंने बात किया है आपको। इसके बाद स्किन एंड आई डिजीज़ भी होता है अगर हमारा एयर पॉल्यूटेड रहा तो ये सारी चीज़ें होंगी। इसको बचने के लिए क्या करें, दुनिया में कोई भी चीज़ से बचना हो तो पेड़ लगाइए और पेड़ कम काटिए, आप हर चीज़ों से बच जाएंगे। आप कुछ व्हीकल को कम यूज करो, व्हीकल का पॉल्यूशन रेगुलर चेकअप कराओ और उसके बाद अपने व्हीकल को हमेशा साफ क्लीनर फ्यूल यूज करो, जैसे एलपीजी, सीएनजी यूज करो, कोल, ये इन सारी चीज़ों को आप डंग केक वगैरह को मत जलाओ, ठीक है। ये सारे कुछ मेजर्स हैं जिसको हम लोग अपने डेली लाइफ में गुड हैबिट्स के तरीके से यूज करके हम इन चीज़ों से बच सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अब नेक्स्ट चैप्टर की तरफ। क्विक रिविजन हो रहा है हमारा सोलर सिस्टम। अब सोलर सिस्टम में तो मैंने सबको की पॉइंट दे दिए, फिर भी जल्दी जानते हैं सोलर सिस्टम में। सोलर सिस्टम यानी हमारे सन की फैमिली के बारे में बात की जाएगी। तो सन इसमें हेड है, वो एक सो एक स्टार है जो बहुत सारे गैसेस से बना हुआ है और जिससे बहुत सारा हीट आता रहता है।
और इस सोलर फैमिली में सबसे आप कह सकते हैं कि हमारा सोलर एनर्जी बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों में यूज होता है। आजकल तो सोलर कार भी आने लगी है, ये सोलर कुकर है, ये सोलर प्लेट है जिससे इलेक्ट्रिसिटी बिजली बनाई जाती है, और ये एक रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी है जिससे आप लंबे समय तक यूज कर सकते हो। अब सन के छोटे-छोटे क्या हैं, प्लेनेट्स हैं। अब इन प्लेनेट को हम लोग क्या करते हैं, ये अगर बीच में हमारा सन जी हैं तो हमारा जो प्लेनेट है वो उनके चारों तरफ जो अलग-अलग डिस्टेंस पे चक्कर लगाते रहते हैं। याद रखना इनका शेप पूछा जाता है, शेप सर्कुलर नहीं होता है, क्या होता है, ओवल होता है। ओवल, ओवल और सर्कुलर में अंतर है। ये जो है ओवल शेप है और ये हमारा सर्कुलर शेप है। एक तरफ लंबा होना वो ओवल होता है, अंडाकार यानी एग के जैसा, वो ओवल शेप है। प्लेनेट जो है वो दो तरह का मोशन करते हैं, एक तो अपने एक्सिस पे घूमते हैं उसे रोटेशन कहते हैं, एक सन के चक्कर चारों तरफ घूमते हैं उसे ऑर्बिट के ऑर्बिट में घूमते हैं उसे रिवॉल्यूशन कहते हैं। मैंने पहले इसके बारे में बताया था। इसके बाद आपको आता है कि हमारे जो केपलर्स हैं उन्होंने फाइंड किया था orbit of planet was not exactly in circle, मैंने जो भी बताया था। ये, ये आपके फ्लैटेंड एग के शेप्स में है, रेफर्ड एज एलिप्स, आप उन्होंने उन, उसका नाम एलिप्स दिया था, मैंने बताया अभी जस्ट आपको। उसके बाद सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये है कि आप ये याद रखो कि हमारे सन से प्लेनेट का पोजीशन क्या है। मर्क्यूरी, वेनस, मार्स, ये सारे हमारे टेरेस्ट्रियल प्लेनेट यानी हमारे अर्थ के नज़दीक हैं या अर्थ के ही जैसे हैं तो उन्हें टेरेस्ट्रियल। अब बाकी ये जो चारों हैं हमारा, ये हमारा जोवियन प्लेनेट है, मतलब बाहर की तरफ है, ठीक है, एक्सटर्नल प्लेनेट भी इसको कहते हैं। तो आप इसको सीरीज में याद रखो, पहला मर्क्यूरी, दूसरा वेनस, तीसरा अर्थ, चौथा मार्स, पांचवा जुपिटर, छठा सैटर्न, सातवां यूरेनस, आठवां नेपच्यून, ठीक है। तो यहाँ तक जब कहानी हो जाती है तो आपको कम से कम दो दो पॉइंट सबके बारे में याद होना चाहिए, कम से कम मिनिमम दो पॉइंट, ज़्यादा कुछ नहीं, आप मन में दो पॉइंट रखो। जैसे मर्क्यूरी सबसे क्लोजेस्ट है और सबसे छुटकू है यानी स्मॉलेस्ट, आप मेरी कॉपी निकालना सब लिखा हुआ होगा, ठीक है। सबसे छोटा है लेकिन सबसे क्लोजेस्ट होने के बावजूद भी इस बंदर के पास सबसे गर्म नहीं है, क्योंकि सन के नज़दीक तो होना चाहिए तो गर्म होना चाहिए। इसका कारण है नो एटमॉस्फेयर। तुम्हें पता है कि अगर एटमॉस्फेयर रहेगा तो वो सन की आने वाले हीट को थोड़ा सा रोक लेगा, लेकिन अगर एटमॉस्फेयर ही नहीं आएगा तो जो हीट आएगी आके चली जाएगी। इसी वजह से ये क्लोजेस्ट है, स्मॉलेस्ट है, लेकिन सबसे ज़्यादा हीट, हीट यहाँ पे नहीं है। चलिए दूसरी बात करें वेनस, जिसको हम लोग शुक्र भी कहते हैं, ठीक है, शुक्र भी कहते हैं। इसका साइज नियरली अर्थ के जैसा है, इसलिए इसे सिस्टर ऑफ अर्थ भी कहते हैं, लेकिन ये सबसे गर्म है और सबसे शाइनी है। अब इसका कारण क्या है कि इसके जो एटमॉस्फेयर में है उसमें भर भर के ग्रीन हाउस गैस हैं। अब उधर सन से जितनी भी रोशनी आती है सारे के सारे रोशनी को ये अपने पास ही रोक लेता है, जाने ही नहीं देता है। हम लोग के अर्थ में तो जितनी आती है उसमें से कुछ रुकता है, कुछ चला जाता है, लेकिन ये सबको रोक लेता है, जिसकी वजह से ये सबसे हॉटेस्ट और सबसे ब्राइटेस्ट है। इसे मॉर्निंग या इवनिंग स्टार के भी नाम से जानते हैं, ये सुबह या शाम का तारा भी इसे कहते हैं, ठीक है। तो अलग-अलग प्लेनेट में अलग-अलग टाइम ऑफ रिवॉल्यूशन होता है, वहाँ पे ईयर जो होते हैं अलग-अलग तरह से भी होते हैं। आप पृथ्वी के बारे में, अर्थ के बारे में जान लो कि ये थर्ड प्लेनेट है, इसका बारे में ब्लू प्लेनेट, ग्रीन प्लेनेट इनसे कहते हैं। अकेला अर्थ ही है जिसमें लाइफ पॉसिबल है। अब यहाँ पे अर्थ के जो चारों तरफ चक्कर लगाते हैं वो हमारी मून है, हमारे पास इकलौता वही सैटेलाइट है। और ये देखो कि अर्थ जिस, जिस हिसाब से चक्कर लगाती है ओवल शेप में, देखो यहाँ विंटर है तो इसका मतलब है कि ये इस समय सन से अर्थ की दूरी सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। और ये इस यहाँ पे वेदर का जो आपको दिखाया जा रहा है कि वेदर जो है वो डिपेंडेंट है रिवॉल्यूशन पे, अपने एक्सिस पे घूम जाएगा वेदर कुछ नहीं, सन से कितना दूर है इस बात पर वेदर डिपेंडेंट है। चलिए, तो क्वेश्चन आता है सीधा कि डे और नाइट किस चीज़ को रेफर करता है, रोटेशन और रिवॉल्यूशन। तो दिन और रात का होना रिवॉल्यूशन, लेकिन अगर पूछे वेदर चेंज किस बात पर डिपेंड करता है तो बोलना सॉरी डे और नाइट रोटेशन, और वेदर चेंज अगर कोई पूछे तो सीधा रिवॉल्यूशन। इसको आप याद रखना, माइंड मेकअप कर लीजिए। चलिए अब आते हैं रेड प्लेनेट, जिसे हम लोग मार्स या मंगल भी कहते हैं। इसका atmosphere much thinner the earth से बहुत पतला एटमॉस्फेयर है। इसके अलावा ये रेड प्लेनेट के भी नाम से जाना जाता है। ये अर्थ के जैसे लुक लाइक हैं ये तीनों प्लेनेट, इसलिए इनको, इनको हम लोग टेरेस्ट्रियल प्लेनेट कहते हैं। टेरेस्ट्रियल का मतलब है अर्थ के लाइक, अर्थ के जैसा, ठीक है। तो the four planet solid very cold planet. इसके बाद जो भी प्लेनेट आपको मिलेंगे वो ठंडे ठंडे प्लेनेट होंगे। पहला तो जुपिटर के बारे में जान लीजिए, लार्जेस्ट है, सबसे बड़ा है, ये फिफ्थ नंबर पे है डिस्टेंस वाइज में अगर देखें। और मार्स और जुपिटर के बीच, मान लो ये मार्स है और ये जुपिटर है, इसके बीच में ना बहुत सारे ना स्टोन जैसे स्ट्रक्चर हैं, बहुत सारे, बहुत सारे। इस स्टोन के स्ट्रक्चर को कहते हैं एस्ट्रॉइड बेल्ट। क्या कहते हैं? Asteroid belt. तो क्वेश्चन भी आता है कि किस दो प्लेनेट के बीच में एस्ट्रॉइड बेल्ट है, तो आप बोलना कि मार्स और जुपिटर के बीच में, ठीक है। तो मार्स और जुपिटर के बीच, और ये सबसे लार्जेस्ट है, सबसे ज़्यादा सैटेलाइट इन्हीं के पास है। और आगे बढ़ते हैं सैटर्न, मैंने आपको पढ़ाया था क्लास में, सैटर्न से याद रखना कि इसकी शादी हो चुकी है। इसका कलर भी थोड़ा येलो है, आपको पता है शादी में हल्दी यूज किया जाता है। और दूसरा इस, इसके पास रिंग है। तो दो चीज़ आपको याद रखना कि सैटर्न का कलर येलोइश है और इसके पास रिंग है, तो इसलिए इसे रिंग्ड प्लेनेट भी कहते हैं। ये सेकेंड लार्जेस्ट होगा आई थिंक, हाँ सेकेंड लार्जेस्ट है, और ये सिक्स नंबर का प्लेनेट है। चलिए आगे तो यूरेनस, ये सेवेंथ प्लेनेट है, इसके पास भी छोटी सी रिंग है, इसे गैस जायंट के भी नाम से जानते हैं पहले से। फिर वरुण को यानी नेपच्यून को विंडी प्लेनेट के नाम से, आप जानते हैं यूरेनस, नेपच्यून, आप सबकी कहानी थोड़ी थोड़ी जान गए। और इधर चार जो बचे हैं उन्हें जोवियन प्लेनेट कहते हैं, क्योंकि ये गैस और आइस से कहते हैं। Why they are called Jovian planet? Because they are made up of mostly gas and ice. Why they are called terrestrial planet? Because they are looking like earth. Okay, चलिए ये तो फिर कहानी। आप सैटेलाइट की बात करें तो जो सन के चारों तरफ चक्कर लगाए वो प्लेनेट है, जो और जो प्लेनेट के चारों तरफ चक्कर लगाए उसे सैटेलाइट। अब सैटेलाइट दो होते हैं, नेचुरल और आर्टिफिशियल। कुछ नेचुरल हैं जैसे मून हमारे, और आर्टिफिशियल ह्यूमन जो है बहुत सारी चीज़ें, मान लो कि आ, कोई चीज़ों कि तुम्हें अपने घर पर ऑब्जर्वेशन करना है तो घर से ऊपर से अगर कैमरा लगा दो तो अच्छे से ऑब्जर्वेशन हो सकती है। वही बात है कि अपने अर्थ के प्लेनेट पे क्या कुछ कैसा हो रहा है इसको रखने के लिए अर्थ से बाहर एक सैटेलाइट बना के छोड़ा गया, जिसे मैन मेड सैटेलाइट या आर्टिफिशियल सैटेलाइट कहते हैं। आर्यभट्ट जिसमें एक है। अब इस सैटेलाइट से सर क्या होता है? पहली बात तो सैटेलाइट से कम्युनिकेशन होता है। जैसे तुम अपने घर के फ़ोन से फ़ोन करोगे ना तो तुम्हारे घर के बगल वाले टावर पे पहले जाएगा, फिर टावर से तुम जिसको कॉल कर रहे हो उसके टावर पर जाएगा और फिर उसके फ़ोन पर जाएगा। और इस दौरान इस दोनों टावर के बीच में बीच में वो कनेक्शन उस सैटेलाइट से होकर गुजरता है। तो सबसे ज़्यादा सैटेलाइट का रोल है कम्युनिकेशन में। उसके बाद किसमें रोल है? उसके बाद रोल है आपका वेदर फोरकास्टिंग में, मौसम के बारे में बताने, रेडियो कम्युनिकेशन, डिश में भी देखो छाता जैसा लगा के रखते हैं, वो सारी चीज़ में आपका सैटेलाइट का रोल है। तो मून के बारे में याद रखना कि मून जो है नॉन ल्यूमिनस है, मून को अपनी रोशनी नहीं होती है, वो सन की रोशनी को रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है। इसके अलावा सैटेलाइट आपको दिया है चंद्रयान वन, चाँद पे, सॉरी सैटेलाइट बोल रहा था, मून पे जो दो हमारे इसरो के मिशन हैं चंद्रयान वन चंद्रयान टू हो चुके हैं। इसके अलावा मून में फेजेस होते हैं, मून में फेजेस के कारण कहा जाता है कि मून का अलग-अलग शेप क्यों दिखता है, क्योंकि moon phases of moon show करता है, जिसमें आप जितने पार्ट पर लाइट पड़ती है उतना पार्ट दिखता है। इसके वजह से आपको हर पंद्रह दिन में आपको एक न्यू मून, यानी न्यू मून मतलब अमावस्या पूरा अंधेरा वाला, और एक फुल मून दिखता है जिसे हम लोग पूर्णिमा, पूरा मून गोल सा दिखने वाला फेज दिखता है। आर्टिफिशियल सैटेलाइट पे डिस्कस कर ही दिया, इसमें देखो दिया भी है कम्युनिकेशन के लिए, रेडियो के लिए, टेलीफोन के लिए, इन सब चीज़ के लिए यूज किया जाता है। टीवी सिग्नल के लिए आपका यूज किया जाता है। आपका फर्स्ट इंडियन आपका आर्टिफिशियल सैटेलाइट नाम है आर्यभट्ट 1975, ये नहीं आएगा ज़्यादा, इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आर्यभट्ट नाम इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो कहा जाता है कि <laughs> the satellite now make possible to live view of event and make of they take as much complete one orbit around the earth, time taken to complete one rotation. हाँ, मतलब क्या ऐसा सैटेलाइट जो उतना ही समय लगाए by the earth to complete, जितना समय में अर्थ अपने एक्सिस पे एक बार, यानी 24 घंटे में वो अर्थ का चक्कर लगा ले, तो वो ऐसे सैटेलाइट को जियो स्टेशनरी सैटेलाइट कहते हैं। वैसे ये इंपॉर्टेंट ज़्यादा नहीं है।
अब आते हैं तुम लोग के सबसे प्रॉब्लमेटिक पार्ट में, <laughs> जो मुझे पता है कि जो मेरे एबसेंट में तुम लोग पढ़े हो तो इसी में ज़्यादा कुछ दिक्कत होगी, बाकी सब तो रिवीजन चल रही थी। चलिए शुरू करते हैं। तो आपको पता है कि स्काई इतना ब्यूटीफुल क्यों है? क्योंकि वहाँ पे स्टार हैं, और स्टार्स जो होते हैं उतने शाइनी नहीं होते, वो ब्लिंकी होते हैं, नहीं ट्विंकलिंग स्टार होते हैं, ठीक है। वो ब्लर होते हैं उनके शेप, क्योंकि हम डस्ट वगैरह गैस के बीच में स्टार्स को देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो हम होता क्या है कि बचपन में ना कभी-कभी एक ड्राइंग बनाया करते थे जिसमें ना ऐसा कुछ करके दे दिया जाता था और फिर ना कहा जाता था कि एक फूल बनाइए, तो हम लोग ऐसे ऐसे करके मैच करते थे, ऐसे ऐसे करके मैच करते थे, और फिर पता नहीं एग्जैक्टली तो मुझे भी याद नहीं, लेकिन शायद कुछ इस तरह का था, कुछ इस तरह का था, और फिर एक लोटस जैसा फूल कुछ बनाते थे, ठीक है। तो ये मैंने बताया कि कुछ खास स्टार्स जो एक पैटर्न के जैसा बनाए, जैसे कि ये इंसान है, एक पिक्चर मेरे सामने, और इस पर अगर मुझे पैटर्न बनाने की ज़रूरत पड़े तो मैं एक बिंदी यहाँ, एक बिंदी यहाँ, एक बिंदी यहाँ, एक ऐसे ऐसे करके बनाऊँ, तो तुम लोग इस पैटर्न को फॉलो करके एक इंसान जैसा स्ट्रक्चर बना सकते हो, ठीक है, भले ही इंसान का बंदर ज़्यादा लग रहा हो, ठीक है, बना सकते हो। तो अगर कोई स्टार आसमान में एक पैटर्न के जैसा दिखे तो उसे हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं, उसे हम लोग कहते हैं कॉन्स्टिलेशन। क्या कहते हैं? कॉन्स्टिलेशन। अगर स्टार आपका कोई एक पैटर्न के जैसा दिखे तो हमें उसे क्या कहते हैं? कॉन्स्टिलेशन कहते हैं। तो यहाँ पे आपका डे टाइम स्काई और नाइट टाइम स्काई के बारे में बात हो रही है, तो थोड़ा सा देख लें। Sometimes we see some planet, जैसे Mercury, Venus during early morning hour. तो क्वेश्चन भी आता है किस प्लेनेट को हम लोग मॉर्निंग में देखते हैं, तो मैंने अभी जस्ट भी बताया था कि मॉर्निंग और इवनिंग स्टार वेनस को कहा जाता है, कभी-कभी मरकरी भी दिख जाती है। These planets have been therefore and morning and evening stars भी इसे कहा जाता है। और नाइट टाइम में तो बहुत सारे आपको स्टार्स और प्लेनेट दोनों आपको आसमान में दिखते हैं। जो बहुत चमके ना वो समझ जाना वो प्लेनेट नहीं, वो स्टार नहीं है, वो प्लेनेट है, क्योंकि हमेशा स्टार थोड़ा सा ट्विंकलिंग होगा, ठीक है। वेनस जो है आसमान में बहुत शाइनी होता है, लेकिन Venus is not only planet we see, इसके अलावा वेनस के अलावा मार्स, जुपिटर, सैटर्न भी हम लोग देखते हैं, ये आपको यहाँ बताया जा रहा है, ठीक है। कहा जाता है कौन सा ऐसा प्लेनेट है जो टेलीस्कोप से पहली बार देखा गया, तो याद रखना है इसका आंसर होगा सैटर्न। सैटर्न प्लेनेट जो है पहली बार आपको देखा गया, जो टेलीस्कोप, टेलीस्कोप जब खोज हुई तो सबसे पहले जो प्लेनेट देखा गया वो सैटर्न था, ठीक है। अब स्टार के बारे में जान गए वो गैस से बना हुआ है, वो हमेशा जलता रहता है, बहुत ज़्यादा हीट है, उसके पास अपनी लाइट है, बहुत सारी चीज़ें आपकी उसके अंदर ब्राइटनेस है, वो, वो धीरे-धीरे जब उसकी गैस ख़त्म हो जाती है तो वो धीरे-धीरे ख़त्म भी हो जाता है। बहुत सारे स्टार्स दूर हैं। अब कॉन्स्टिलेशन अभी जस्ट मैंने बताया कि अगर स्टार कोई पैटर्न बनाए, एक फिगर बनाए जो किसी के जैसा लगता हो, कु-, कुछ रिकॉग्नाइजेबल हो, मतलब कोई एनिमल जैसा, कोई बॉडी जैसा, तो उसे हम लोग कहते हैं कॉन्स्टिलेशन।
ठीक है, अब कॉन्स्टिलेशन में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके बारे में हम लाइन टू लाइन तुम लोगों को पढ़ा देते हैं। Ancient people devise to concept of constellation as they had much to recognise. देखो पहले के समय में कोई ऐसा गूगल मैप तो नहीं था, लोग घूमने जाते थे तो वो ना मन में एक ना आसमान में तारों का ना एक पैटर्न बना लिए कि मैं इस तारे की तरफ जाऊंगा, ये तारा जो है अगर मान लो स्टार जो है नॉर्थ में है, तो हम अगर उस वो तारा मुझे अभी नॉर्थ में दिख रहा है तो मैं नॉर्थ की तरफ जा रहा हूँ। तो ये जो ट्रैवलर थे वो एक डेस्टिनेशन को डिसाइड करने के लिए कि जैसे फॉर एग्जांपल तुम रात में निकलो या दिन में ही निकलो और तुम्हें उस जगह के बारे में कुछ नहीं पता, और तुम, आ, तुम देखो कि ये ना एक बहुत ऊंची सी बिल्डिंग है, ये मैं मन में रखता हूँ कि जब भी मैं कहूँ गुम जाऊँगा तो ये बिल्डिंग ढूंढूंगा। तो अब तुम्हें ना फिर आंख में पट्टी बांध के कहीं छोड़ दिया जाए, तो तुम क्या करोगे कि अब तुम्हें अपनी डेस्टिनेशन में जो जहाँ तुम्हारा घर था वहाँ जाना है, तो कैसे जाओगे? तुम जाओगे किसी के छत पे खड़े होगे और दूर तक देखोगे कि वो लंबी वाली बिल्डिंग किधर है। अब जिधर तुमने लंबी वाली बिल्डिंग दिख जाएगी उधर जाओगे। तो कॉन्स्टिलेशन का यूज एंशियंट में जो ट्रैवलर थे वो डायरेक्शन के लिए करते थे, और इन्हीं लिए उन्होंने बहुत सारे ग्रुप को अपने मन में अप-, एक मार्क बना लिया कि हम इसके पीछे जाएंगे, इसकी तरफ आगे बढ़ेंगे। We can easily recognize some constellation in the sky, one of the most important constellation during the spring. अब इसमें ना बाबू याद ही कर जाना, which we can see during spring. कहा जाता है कि जो वसंत के मौसम में in the early part of the night जो कॉन्स्टिलेशन दिखता है वो कौन सा है? तो कहा जाता है विच, अ, जो स्प्रिंग के सीजन में दिखता है वो हमारा नाम है उर्सा मेजर। अब ये आपको याद कर जाना पड़ेगा, बस इतना कि स्प्रिंग के सीजन में जो दिखता है उसे हम लोग कहते हैं उर्सा मेजर। इसी का दूसरा नाम ग्रेट बियर, बिग डीपर, सब इसी का नाम है। तो उर्सा मेजर बोलो, ग्रेट बियर बोलो, बिग डीपर बोलो, ये आप याद रखना। मेजर जो होते हैं ना, मेजर मतलब बहुत बड़ा, ग्रेट मतलब भी बहुत बड़ा, बिग मतलब भी बहुत बड़ा। तो ये तीनों वर्ड बड़े बड़े हैं, तो इसको याद रखना। और, उम, आपके हमारे पढ़ाई का सबसे बड़ा फेस्टिवल भी स्प्रिंग में होता है, यानी सरस्वती पूजा होती है। तो हमारे जो ग्रेट बियर, बिग डीपर और उर्सा मेजर हैं, ये तीनों कब होंगे? स्प्रिंग में। एक क्वेश्चन पक्का आएगा इसे, श्योर रखना। उसके बाद देखो, the two stars at the top of the constellation are called pointer. देखो अगर इसी की बात करें तो इसमें जो दो स्टार जो ऊपर में है, टॉप में है, उसे हम लोग कहते हैं पॉइंटर। क्या कहते हैं? Pointer. This is because the line joining the points in the direction special star called pole. कहा जाता है कि ये जो लाइन है अगर इसको आप जोड़ के जाएंगे तो ये एक स्पेशल स्टार की तरफ इशारा करता है, जिसको हम लोग फेमस स्टार है पोल स्टार, जिसे नॉर्थ का स्टार या ध्रुव तारा कहते हैं। ठीक है, सारे स्टार में ये थोड़ा ज़्यादा चमकीला दिखता है और इसका जगह फिक्स है, ये हमेशा नॉर्थ में। तो क्वेश्चन आएगा स्प्रिंग सीजन में कौन सा कॉन्स्टिलेशन दिखेगा? उत्तर देंगे उर्सा मेजर। ठीक है, कौन सा स्टार नॉर्थ डायरेक्शन दिखाता है? Pole star.
उर्सा मेजर के ऊपर वाले दोनों स्टार क्या कहलाते हैं? पॉइंटर कहलाते हैं, ठीक है, वो हमारे पॉइंटर कहलाते हैं, ठीक है। तो अगर मैं रहता तो एक लिस्ट ही बनवा देता। Some of the other easily recognisable constellation are Orion. इसके अलावा एक और कॉन्स्टिलेशन है ओरियन। अभी तक दो ही कॉन्स्टिलेशन पढ़े, एक उर्सा मेजर जिसका ऊपर का दो जो होता है वो हमारा पॉइंटर होता है और ये पोल स्टार की तरफ इशारा करता है। दूसरा एक और कॉन्स्टिलेशन होता है जिसका नाम है विंटर ओरियन। तो ये किस सीजन में आता है? विंटर में। अभी जो उर्सा मेजर था वो किस में आता था? स्प्रिंग में। ये किस में आएगा? आपका विंटर में। और एक और है उर्सा माइनर। देखो माइनर मतलब होता है छोटू, छोटा, ठीक है। तो ये भी कहाँ आता है? ये भी स्प्रिंग में। तो उर्सा वाले दोनों हमारे किस में आएंगे? स्प्रिंग में। और कैसो, कैसोपिया जो है हमारा ऑटम में, ये कैसो। तो आपको बस आसान से याद करना है, उर्सा मेजर उर्सा माइनर किस वेदर? स्प्रिंग में। ओरियन किस वेदर? विंटर में। कैसोपिया किस वेदर? ऑटम में। बस दोनों उर्सा हमारे स्प्रिंग में, ओरियन विंटर में। ओरियन ओरियो जो है याद रखना विंटर में, और हमारा कैसोपिया हमारा किस में? ऑटम में। आप इसको याद रख लो। अब पोल स्टार, इसे हिंदी में ध्रुव तारा कहते हैं, ये हमेशा नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ इशारा करता है। ये सबसे साइनी था तो लोग ना इसको एक पॉइंटर बना लिए कि नॉर्थ की तरफ बढ़ रहे हैं, अगर ध्रुव तारा उधर है तो सोचो कि नॉर्थ की तरफ बढ़ रहे हैं, ठीक है। अब ये इसका जगह फिक्स क्यों होता है? क्योंकि ये लगभग हमारे अर्थ के एक्सिस के ऊपर ही होता है, जिसकी वजह से हमारा ये एक ही जगह फिक्स रहता है और ये नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ दिखाता है, ठीक है। उसके बाद आगे देखो, आइडेंटिफाई द प्लेनेट. अगर आपको आसमान में प्लेनेट देखना है तो प्लेनेट हमेशा क्लोजर होगा स्टार से, यानी वो ज़्यादा चमकीला दिखेगा। स्टार ट्विंकल ट्विंकल करेंगे, लेकिन प्लेनेट एकदम लगेगा बल्ब की जैसा आसमान में है। कभी-कभी तो दिन में भी देख, दिखने, दिन में जो दिखता है ना तारे, वो तारे नहीं, वो प्लेनेट होते हैं, ठीक है। स्टार्स अपना जगह नहीं बदलते हैं, लेकिन प्लेनेट जो है देखोगे ये चमकीला तारा यहाँ था, थोड़ी देर में खिसक कर बंदर यहाँ आ गया। तो प्लेनेट और स्टार को ढूंढना आप आसानी से कह सकते हैं, इसीलिए कुछ प्लेनेट को वॉन्डरिंग स्टार भी कहते हैं। अब पूछा जाएगा वॉन्डरिंग स्टार कौन है, तो बोलेंगे some planets are known as wandering star, example Venus हमारा और मर्क्यूरी, ये दोनों तो हमको ज़्यादा दिखते हैं आसमान में, तो मर्क्यूरी वीनस क्या है, वॉन्डरिंग स्टार है, ठीक है। अब changing the we not star do not move, हाँ हम लोग जानते हैं कि स्टार अपना जगह नहीं बदलते। However, if one closely observes some bright stars for an hour, it will be found that the slight shift in the position. Stars like sun appears to the move to the east, we have understood due to the rotation of the earth from east to. कहा जाता है कि स्टार जो है हम लोग we know we now know that star do not appear to move with respect to each other in the sky, however if one closely, अगर तुम किसी को ध्यान से देखोगे तो थोड़ा सा उसमें आपको दिखेगा, लेकिन जनरली आप स्टार को मन में रखो कि वो ज़्यादा अपनी जगह नहीं बदलते। चलो कॉन्स्टिलेशन क्या है कि अगर स्टार कोई पैटर्न बनाए, कोई एक शेप बनाए तो उसे कॉन्स्टिलेशन। पोल स्टार एक ऐसा स्टार जो हमेशा एक ही जगह पे रहता है उसे पोल स्टार कहते हैं। और कौन सा डायरेक्शन, कौन सा डायरेक्शन इंडिकेट करता है? नॉर्थ। एक स्टार क्या है? ल्यूमिनस है, क्योंकि ये जलती रहती है, इसमें रोशनी होती है, गैस से भरी होती है। ये सारी चीज़ें आपको याद हैं। फिर आप इसका क्वेश्चन आंसर तो कर ही लिए होंगे। और उसके बाद हो जाती है आपकी कहानी maybe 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 ख़त्म। तो बच्चों आप मन लगा के एग्ज़ाम देना, और मुझे एक्सपेक्टेशन है कि आप लोग बहुत अच्छा पेपर दोगे। एक्सपेक्टेशन क्या है, एकदम अच्छा पेपर दोगे, और आगे भी बेटर फ्यूचर के लिए मैं एक्सपेक्ट करूँगा। अगर कुछ डाउट हो तो मुझे थोड़ा अर्ली ही, कुछ समय पहले ही रिमाइंड करा देना, खासकर व्हाट्सएप पे, तो ना मैं तुम लोगों से कुछ अगर हेल्प होगा तो कर दूंगा। बाकी सिक्स में भी जाओगे तो कुछ कुछ काम की चीज़ें आपकी रहेगी। फ़िलहाल के लिए बंदरों को बेस्ट ऑफ लक। आप मन लगा के पढ़ते रहो, हम हमेशा आप लोगों को मिस करते हैं। Thank you so much.